जब भी एक इंसान इस दुनिया में आता है, तब उसकी पोटेंशियल अननोन होती है। कोई नहीं जानता कि किस तरह के ख्याल उठेंगे इस नए दिमाग में और इन ख्यालों से उसकी ज़िंदगी किस तरह से आकार लेगी। हमारे ख्याल और जो भी सपने हम जागते हुए देखते हैं, वो मिक्सचर होते हैं हमारे जेनेटिक, कार्मिक और एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस के। हम एक तरह से सोचने की क्षमता अपने साथ लेकर आते हैं और हमारा हर सपना हमें बताता है कि हमें किस तरफ बढ़ना है। हमारे सपने हर समय हमें अपनी काबिलियत की याद दिला रहे होते हैं। किसी भी इंसान के मन में प्रवेश करने वाले ख्याल उसकी हैसियत से बड़े नहीं होते, लेकिन हम अपने सपनों को छोटा बना लेते हैं ताकि हम दूसरे लोगों के बीच घुल मिल पाएं। इंसान वायर्ड है ये अज्यूम करने के लिए कि अगर कोई काम ज़्यादा लोगों की संख्या में करा जा रहा है तो वो काम सही होगा, वरना वो सब क्यों ही उस काम को कर रहे होंगे। ऐसा बहुत रेयरली ही होता है कि कोई इंसान दुनिया के best of the best experiences का मज़ा उठा पाए। बेस्ट चीज़ें कभी भी पॉपुलर नहीं होती। तभी हमें ये क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी होता है कि हम जो भी काम कर रहे हैं, क्या वो हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बाकी सब भी वही कर रहे हैं और हमारे पेरेंट्स ने हमें वो करने को बोला है, या फिर क्या वो ज़रूरी है हमारी पर्सनल ग्रोथ और यूनिक डेवलपमेंट के लिए। ज़िंदगी मुश्किल होती है उन लोगों के लिए जो दूसरों के सपने जी रहे होते हैं, लेकिन जो लोग अपने सपनों की सुनकर अपने यूनिक पैथ पर चलना शुरू कर देते हैं, उनके साथ बहुत निराले कोइंसिडेंसेस होने लगते हैं। जब हमें पता होता है कि हम कहाँ जा रहे हैं और हम पूरी लगन के साथ अपने सपनों पर काम कर रहे होते हैं, तब ऐसा लगता है कि कई अनजान ताकतें हमारी मदद करने के लिए प्रकट हो गई हैं। हमें अपनी जर्नी में कई दृश्य और कई अदृश्य ताकतों की सहायता मिलती है। इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी जर्नी में कोई कठिनाइयां नहीं होंगी। इसके बजाय सफलता तक जाने वाली सुनसान गलियों में सबसे ज़्यादा खड्डे और रुकावटें होती हैं, और ये एक फिल्टर सिस्टम होता है जो सिर्फ उन्हीं लोगों को सक्सेस तक पहुंचने देता है जो सक्सेस के बिना जी नहीं सकते। सफलता का असली वारिस सिर्फ वही इंसान होता है जो सिर्फ सफल होने के वादे नहीं करता, बल्कि वो हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट देता है और अपना पूरा ध्यान अपने लक्ष्य पर रखता है। अगर आप खुद को पूरी तरह से, यानी साइकोलॉजिकली, स्पिरिचुअली, फिजिकली और इमोशनली अपने गोल की तरफ मोड़ लेते हो, तो ऐसा समझ लो कि वो गोल अचीव हो ही गया है और आपको उसे अचीव करने के रास्ते में बहुत सी खुशी और अच्छे एक्सपीरियंसेस मिलेंगे। यहाँ तक कि वो गोल इतनी जल्दी आपके नज़दीक आ जाएगा कि आपको फिर से एक नया गोल बनाना पड़ेगा। जैसे जैसे हम मेहनत करके अपने बड़े गोल को रियलिटी बनाते हैं, हम धीरे धीरे एक ऐसे इंसान बन जाते हैं जिसके लिए उस तरह का गोल नेचुरल होता है। विनर प्रीसीड्स विनिंग, जीतने वाला जीत से पहले आता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ भी करने से पहले हमें कुछ बनना होता है। हम वो बनते हैं जिसके बारे में हम सोचते हैं। सफलता उन लोगों को मिलती है जिनके मन में सफलता का ख्याल डगमगाता नहीं है। उन्हें दस अलग चीज़ें नहीं, बल्कि बस एक ही चीज़ चाहिए और वो उसे अपने मन से निकाल नहीं सकते। उनकी मांग और उनकी भूख में गहराई है।
एनालाइज करो अपनी लाइफ, इच्छाओं, सपनों और अपनी लॉन्गिंग को और ढूंढो कि इन सब में कॉमन क्या है, किस तरह का काम या फिर सर्विस देते हुए आप खुद को देखना चाहते हो। आपका यही विजन आपके मन के हर कोने में फैला हुआ होना चाहिए। अपने गोल की तस्वीरों को अपने मन की दीवारों पर चिपकाओ और अपने सपनों की आवाज़ को अपना डोमिनेंट थॉट बनाओ। अगर वो एक्चुअल में आपका यूनिक गोल है तो आप खुद को हमेशा ही उसके बारे में रिसर्च करते और डे ड्रीमिंग करते हुए पाओगे। अपना यूनिक और कंसिस्टेंट इंटरेस्ट मिलने का मतलब है कि आपको वो नाव मिल चुकी है जो आपको नदी के दूसरे किनारे तक ले जाएगी। नाउ बहुत से लोग यहाँ सोचेंगे कि हमें गोल्स का पीछा करने की क्या ही ज़रूरत है, क्यों ना हम हर प्रॉब्लम से उसी मोमेंट में डील करें। एक गोल हमारे अवचेतन मन को एक तस्वीर देता है। जिस तरह से हम एक रिक्शा या फिर टैक्सी में बैठकर ड्राइवर को बताते हैं कि हमें कहाँ जाना है, वैसे ही कंसिस्टेंटली खुद के गोल्स को अपने मन में बिठाने से मन खुद ही हमें अपने उस विजन की तरफ धकेलने लगता है। लेकिन एक टैक्सी ड्राइवर की तरह मन हमें अपने गोल्स की तरफ बढ़ाने के लिए पैसे नहीं माँगता। मन की करेंसी होती है कंसिस्टेंसी या फिर रेपिटेशन। जिस भी गोल या फिर ख्याल की पेमेंट आप कंसिस्टेंसी और रेपिटेशन के साथ करोगे, वो गोल या ख्याल हमेशा एक हकीकत बनेगा। आलस या फिर ज़रूरी कामों को टालते रहने की आदत एक साइन है कि आप अपने गोल्स को लेकर कंसिस्टेंट नहीं हो और आपको छोटे मोटे प्लेजर्स डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। आपके मन की एक दीवार पर कोई छोटी सी इच्छा है, दूसरी दीवार पर कोई और डिस्ट्रैक्शन, तीसरी पर भी एक रैंडम शॉर्ट टर्म डिजायर, और मन के किसी कोने में शायद आपने अपने गोल्स की एक छोटी सी कटी फटी तस्वीर को लगा रखा है। लेकिन मन हमें एक साथ चार अलग डेस्टिनेशंस पर नहीं पहुँचा सकता। It is to your benefit that you pick one thing and obsess over it, क्योंकि हम अपनी जिंदगी में किसी भी चीज़ को पा सकते हैं, लेकिन हर चीज़ को नहीं। अपने मन को ट्रेन करो मेहनत में प्लेजर ढूँढने के लिए। जब भी आपके गोल्स की बात उठे या फिर आपको किसी मुश्किल काम को करना पड़े, तब अपने मुँह पर एक स्माइल ले आओ। मन को फोर्स करो कि वो आपको काम करने के लिए भी उतना ही डोपामीन दे जितना वो आपको किसी प्लेजरेबल एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए देता है। Reset your dopamine circuitry and squeeze pleasure out of the feeling of pain. मज़ा किसी शराब की बोतल, चीनी से लदे हुए बिस्किट या फिर शरीर के किसी अंग में नहीं, बल्कि मज़ा उस चीज़ में है जिस चीज़ में मज़ा ढूँढने के लिए आप प्रोग्राम्ड हो। अपनी प्रोग्रामिंग को बदलो अपने सपनों और पर्पस को रिपीटेडली लिखकर, बोलकर या मन में देखकर। जिस तरह एक शिप के कैप्टन को बंदरगाह छोड़ने से पहले यह पता होता है कि उसे अगले किस बंदरगाह पर रुकना है, वैसे ही हमें भी अपनी अगली डेस्टिनेशन क्लियर होनी चाहिए। अगर आपने कभी एक शिप को पानी में चलते हुए देखा है तो आपको हैरानी हुई होगी कि कैसे बड़ी शिप्स कितनी धीमी गति से चलती हैं। एक शिप जब बंदरगाह से 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से निकल रही होती है, तब ऐसा लगता है कि उसे तो अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँचने में सदियाँ बीत जाएँगी। लेकिन एक शिप धीरे धीरे पर 24 घंटे कंसिस्टेंटली चलती रहती है। वो हर समय ही सही रास्ते पर होती है।
जल्द ही वो हार्बर पर पहुँच जाती है और अपना मिशन कंप्लीट कर लेती है और रिफ्यूल करने के बाद फिर से निकल जाती है एक नई डेस्टिनेशन पर। जो लोग अपने गोल को अपने दिल और दिमाग में स्थापित कर लेते हैं, वो भी हर समय धीरे धीरे एक शिप की ही तरह अपने गोल्स की तरफ बढ़ रहे होते हैं। इवन जब वो सो रहे होते हैं तब भी उनका मन उनके इसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहा होता है। विज्ञान के आंकड़े बताते हैं कि जिन लोगों के पास कोई पर्पस यानी जीने की वजह होती है, उनकी उम्र लंबी होती है। गोल्स और स्पेशली वो गोल्स जिन्हें पूरा करे बिना हम मरना नहीं चाहते, वो हमारे अंदर जीवन शक्ति को बढ़ाते हैं। इसका मतलब ये सच नहीं है कि सिर्फ वो ही लोग बड़े गोल्स को अचीव कर पाते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। इसके बजाय जो लोग बड़े गोल्स बनाते हैं, उनका मन और शरीर ज़्यादा ऊर्जा पैदा करने लगते हैं उनके गोल्स को फ्यूल करने के लिए। एक इंसान उतना ही सीमित होता है जितने सीमित उसके ख्याल होते हैं। मीडियोकर साइज के ख्याल आपको भी मीडियोकर बनाए रखेंगे, जबकि असाधारण सफलता के ख्याल आपको महानता की तरफ धकेलेंगे।